कोरोना की इस तीसरी लहर को रोकने के लिए विभिन्न शहरों और जिलों में सख्त पाबंदियां लगाई जा रही हैं। हालांकि सवाल यह है कि क्या पूरे राज्य में वीकेंड लॉकडाउन रहेगा? इस पर स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने जवाब देते हुए कहा कि स्थिति का जायजा लेकर इस पर जल्द ही निर्णय लिया जाएगा।
मुंबई और महाराष्ट्र में कोरोना मरीजों की संख्या दोगुनी हो रही है। कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए विभिन्न शहरों और जिलों में सख्त प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं। हालांकि सवाल ये है कि क्या पूरे राज्य में वीकेंड लॉकडाउन रहेगा या नहीं। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे, गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल और राकांपा नेता शरद पवार ने आज कोरोना पर समीक्षा बैठक की। बैठक में चर्चा की गई कि कोरोना को और फैलने से रोकने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा, मुंबई में कोरोना मरीजों की संख्या खतरनाक दर से बढ़ रही है। हालांकि अभी तक यहाँ लोकल को बंद करने पर कोई फैसला नहीं लिया गया है। जिला बंद के बारे में पूछे जाने पर राजेश टोपे ने कहा कि फिलहाल जिले को बंद करने की जरूरत नहीं है। साथ ही राजेश टोपे ने वीकेंड लॉकडाउन को लेकर कहा कि अगले दो दिनों में स्थिति की समीक्षा के बाद फैसला लिया जाएगा। उन्होंने होटल, मॉल बंद करने के सवाल पर कहा कि ठाणे, पुणे और अन्य शहरों में स्कूल और कॉलेज बंद करने का निर्णय लिया जा रहा है। अगर स्कूल और कॉलेज बंद रहे और बच्चे होटल और मॉल जाते हैं तो इस पर कुछ तय करना ही होगा। साथ ही स्वास्थ्य मंत्री ने यह भी चेतावनी दी है कि राज्य में अनावश्यक चीजों के लिए एक साथ आने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।